कल एक माता पिता मिलने आए थे जो बहुत डिस्टर्ब थे। उनका एक बच्चा यूकेजी में पढ़ रहा है और दूसरा बच्चा तीसरी कक्षा में पढ़ रहा है। यूकेजी में पढ़ने वाला बच्चा पढ़ाई में बहुत अच्छा है, कोई परेशानी नहीं। तीसरी कक्षा में पढ़ने वाला बच्चा पहले ही फेल हुआ था, दोबारा उसी कक्षा में पढ़ रहा है। उसकी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं है और कुछ भी ठीक से नहीं करता वो। उसकी हैंडराइटिंग ज़रा देखिए। ये यही है, उसने कैसा लिखा है देखिए।
Okay now this is a very interesting case. मैं इसे यहाँ कंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, बल्कि एक इशू के बारे में बताना चाहता हूँ। लर्निंग डिफिकल्टीज जो होती हैं, एलडीज जिसे कहते हैं, लर्निंग डिफिकल्टीज क्या होती हैं? पढ़ाई से संबंध रखने वाली कुछ परेशानियाँ जिसे हम डिसलेक्सिया कहते हैं। डिसलेक्सिया का संबंध विच्छेद करें तो डिस का मतलब है डिफिकल्टी और लेक्सिया का मतलब अंडरस्टैंडिंग। डिसलेक्सिया जो है वो वो एक तात्कालिक समस्या है। कई बच्चे आजकल इससे प्रभावित हैं। विश्व स्तर पर अगर देखें तो 10 फीसदी बच्चे इस डिसलेक्सिया से प्रभावित हैं।
ओ,
तीन बातें हैं, एक है डिसलेक्सिया, दूसरी है डिसकैलकुलिया और तीसरी है डिसग्राफिया। मैं संक्षेप में बताता हूं और इसके बारे में आपको कई वेबसाइट से जानकारी भी मिल सकती है। इस नोटबुक में जैसे आपने भी देखा होगा कई सिम्टम्स मिल रहे हैं।
वो पॉट था, उसने टॉप लिखा है,
टॉप लिखा होगा, बी को डी लिखा होगा, डी को बी लिखा होगा, पी को क्यू लिखा होगा।
बी को डी लिखा है। हम्म,
ये ये इन्वर्शन जो है इन्हें हम सिम्टम्स कहते हैं।
ट्वेंटी फोर को फोर्टी टू लिखा,
42 लिखा होगा। This is a symptom, this is only a symptom. मैं क्या कह रहा हूं, सिम्टम को देखकर हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकते, ऐसा भी हो सकता है। तो इस डिसलेक्सिया वाले बच्चों में सबसे बड़ी परेशानी क्या है कि आ, वो ठीक से समझ नहीं पाते हैं। हमें उनका खास ख्याल रखना होगा।
One two one.
One to one attention जरूरी है। नॉर्मली क्लास में 30 से 40 स्टूडेंट्स होते हैं ना, उन 30-40 बच्चों की लिखने की स्पीड एक जैसी होगी और इसकी स्पीड उनके कंपैरिजन 50 परसेंट ही होगी।
हाँ, फिफ्टी परसेंट बहुत मुश्किल होगा।
बहुत मुश्किल होगा। जरा आप सोच के देखिए, एक मोटरसाइकिल है, उसके फ्रंट व्हील की स्पीड में और बैक व्हील की स्पीड में अगर अंतर होगा तो क्या होगा? यही समस्या है। इस तरह के बच्चों के लिए वन टू वन अटेंडेंस बहुत जरूरी है। डिसलेक्सिक्स एसोसिएशन बहुत है। उन माता पिता को पहले क्या करना चाहिए, वेबसाइट में जाकर डिसलेक्सिया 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 टाइप करने से उसके बारे में सारी जानकारी मॉनिटर पे आ जाती है। दूसरा है, बीमारी नहीं है, इसे हम एक तात्कालिक दुविधा कह सकते हैं।
क्या ये कोई बीमारी है?
जैसे कहते हैं ना कि रुकावट के लिए खेद है, तत्काल समय के लिए ही। जैसे सर दर्द होता है, टाइफाइड आ जाता है, कुछ बच्चे लेट बोलना शुरू करते हैं, कुछ बच्चे लेट लिखना शुरू करते हैं। यह समस्या भी कुछ इसी तरह की है। कुछ बच्चे लेट समझना शुरू करते हैं।
कुछ लोग डिसलेक्सिया के लक्षण अपने बच्चे में देखते ही ये समझते हैं कि
उसे बीमारी समझ लेते हैं और वैसे ही बताते हैं।
मैंने एक सूची बनाई है। डिसलेक्सिया से प्रभावित आ, कई बड़े लोग जिनको कभी डिसलेक्सिया था, वॉल्ट डिस्ने, डिस्नीलैंड जानती है ना, उन्हें डिसलेक्सिया था।
ओ।
उसके बाद general Patton, second world war में बहुत बड़े जनरल थे ये, उन्हें भी डिसलेक्सिया था।
ओ।
विंस्टन चर्चिल, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इंग्लैंड का नेतृत्व किया था इन्होंने।
ओ, विंस्टन चर्चिल भी?
ग्राहम बेल, कौन है जानती है ये?
अलेक्जेंडर ग्राहम बेल, टेलीफोन,
टेलीफोन का आविष्कार करने वाले। माइकल फैराडे, बिजली का आविष्कार करने वाले। थॉमस अल्वा एडिसन, इन्होंने क्या आविष्कार किया था?
बल्ब,
हाँ बल्ब, हाँ ओके। अल्बर्ट आइंस्टाइन,
उन्हें कौन नहीं जानता?
हाँ बीसवीं सदी के सर्वश्रेष्ठ विद्वान, the highly intelligent person. Henry Ford, कौन?
Ford car.
हाँ फोर्ड कार कंपनी के मालिक। जॉन एफ केनेडी, इनके बारे में पहले भी बोल चुका हूं।
ओ हाँ,
लियोनार्डो दा विंची, बहुत बड़े चित्रकार थे ये। अगाथा क्रिस्टी, बहुत बड़ी लेखिका।
ओ
नेल्सन रॉकफेलर, Steven Spielberg,
रॉकफेलर, हाँ हाँ, ओ
Jurassic Park film के निर्देशक।
हम्म,
ये सब लोग किसी जमाने में लर्निंग डिफिकल्टी से प्रभावित थे। ये सब जीवन में कैसे कामयाब हुए? क्योंकि इनके पेरेंट्स ने इनकी समस्या को समझ लिया था और समझकर उसके मुताबिक उन्हें पढ़ाया था। इस पेरेंट को इसके लिए ही बने कुछ केंद्र हैं, वहां लेकर जाएंगे तो उस बच्चे का एक घंटे का टेस्ट लेकर बताएंगे ये डिसलेक्सिया है या कुछ और है। देखिए, कुछ बच्चों के मार्क्स ना लाने का कारण है उनका आलसपन
हो सकता है।
या फिर उसका ध्यान।
देखकर लिखने में भी मिस्टेक करता है।
मिस्टेक हो सकती है, इसे हम केयरलेसनेस कह सकते हैं। अभी आप आ, आप मुझे सिर्फ बी या डी गलत लिखने से डिसलेक्सिया नहीं कह सकते हैं।
नहीं कह सकते, सही है।
सो, हमें ध्यान से देखना चाहिए कि डिसलेक्सिया क्या है। अब डिसग्राफिया, इसका मतलब आप जानती हैं क्या है? कुछ बच्चों का आपने देखा होगा कि वो बड़े ध्यान से पढ़ते हैं,
ओरल्स में बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन लिखेगा नहीं।
लेकिन वो डिसग्राफिया उसमें आने का कारण क्या है कि वही मोटर स्किल्स की प्रॉब्लम इसमें भी है, मोटर स्किल्स।
मोटर स्किल्स, हम्म,
तो उन बच्चों के साथ हमें क्या करना चाहिए? लिखने लिखने की एक्सरसाइज उन्हें देनी चाहिए। A word a day, a sentence a day, write something what you can. उस बच्चे की दिलचस्पी किसमें हमें देखनी चाहिए। अभी क्रिकेट में उसकी दिलचस्पी है तो क्रिकेट बारे में लिखने को कह सकते हैं।
लिखने को कह सकते हैं।
लिखते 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 डिसग्राफिया कम हो जाएगा।
हम्म।
कई बच्चे क्या करते हैं, लिखने को थोड़ा पोस्टपोन कर देते हैं, क्लास वर्क होमवर्क को सब पोस्टपोन कर देते हैं, पोस्टपोन कर देते हैं।
हम्म, हाँ, पोस्टपोन करते हैं।
लिखने से डरते हैं, मगर पढ़ने के लिए कहेंगे तो जितना कहेंगे पढ़ लेंगे।
ओरल में अच्छा करते हैं।
तीसरा क्या कहा था? डिस्कैलकुलिया।
डिस्कैलकुलिया।
डिस्कैलकुलिया, डिस्कैलकुलिया का मतलब है मैथ्स से संबंधित कुछ परेशानियां। कई स्टूडेंट्स को आप देखेंगे तो सब सब्जेक्ट अच्छी तरह से पढ़ते हैं, मगर मैथ्स को पोस्टपोन करेंगे, नफरत नहीं करेंगे।
सारे सब्जेक्ट्स अच्छे पढ़ते हैं,
I am not talking about mathematical phobia. Mathematical phobia का मतलब मैथ्स से नफरत करना। कई बार वो टीचर पसंद नहीं होती है, इसलिए उनका पढ़ाया हुआ सब्जेक्ट बच्चों को अच्छा नहीं लगता है।
पसंद नहीं।
लेकिन ये डिस्कैलकुलिया जो है वो है मैथ्स को देखते ही घबरा जाना, जिसे मैं एक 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 बाधा, डर नहीं कहूंगा मैं उसे, उसे उसे देखकर वो घबरा जाता है, वैसा उसका माइंडसेट है।
डर।
वो डिस्कैलकुलिया जिन बच्चों में है उन्हें बेसिक फंडामेंटल हमें सिखाने चाहिए। वो क्या करते हैं, उसके क्या सिम्टम्स हैं, वो जो इनटू प्लस माइनस इन्हें कंफ्यूज कर देते हैं। ग्रेटर देन लेसर देन में कंफ्यूज हो जाते हैं। मेरा कहने का मतलब इनटू कैसे लिखना है, प्लस कैसे लिखना है, इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं। इनके लिए भी एक अलग परीक्षण का तरीका है। फॉर एग्जाम्पल विजुअल मैथमेटिक्स, एक ट्रायंगल हो तो उस ट्रायंगल को बनाकर उसके आकार को समझाकर आंखें बंद कर कर उसे सोचने को कहिए, और फिर प्लस कैसे होता है उसे सोचने को कहिए।
सोच के बोलना है।
He has to catch the image in the mind's eye. तो डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया, ये तीनों तत्कालिक परेशानियां ही हैं। कुछ लोग उनके बच्चों को डिसलेक्सिया है अगर पता चल जाता है तो सोचते हैं कि बहुत बड़ी बीमारी है।
बीमारी आ गई है जैसे हाँ, बिल्कुल। वो पेरेंट्स भी बहुत दुखी होकर आए थे।
और पूछेंगे तो समय की कमी की वजह से ये लिस्ट मैं बहुत जल्दी लिख कर लाया हूं। लगभग 500 से भी ज्यादा प्रसिद्ध प्रसिद्ध लोग हैं जो डिसलेक्सिया से छुटकारा पा चुके हैं। इसलिए मैं कहता हूं कि डिसलेक्सिया का बहुत सरल इलाज है,
उसके बाद वो बिल्कुल ठीक हो सकते हैं, है ना?
बिल्कुल ठीक हो सकते हैं, उन्हें स्पेशल स्कूल में दाखिल करा सकते हैं,
स्कूल जाते हैं तो 6 महीने का कोर्स अटेंड करने से वो आकर
बिल्कुल वापस आ जाएंगे। ये तात्कालिक परेशानी है। कई स्कूलों में छुट्टी भी दे देते हैं, दैट इज स्पेशल लीव दे देते हैं।
हाँ, स्पेशल लीव देते हैं जैसे 1 ईयर का।
हाँ हाँ। तब क्या करते हैं, कई पेरेंट्स इसे प्रेस्टीज इशू बना लेते हैं, हम वहां नहीं लेके जाएंगे।
हाँ, हाँ।
उसे तो एक पेरेंट ने पागलों का स्कूल भी बोल दिया हमसे। पागलों का स्कूल नहीं है ये, ये एक तात्कालिक परेशानी है, प्रॉब्लम। हाथ पे चोट लग जाती है तो हम हॉस्पिटल जाके उसका इलाज कराते हैं ना, फिर हाथ को ऐसे ही रखते हैं ना हम।
हुँ।
उसी तरह ये भी है। मेरा कहना है इफ प्रॉपरली गाइडेड ये बच्चा भी पूरी तरह से ठीक हो सकता है,
ये सुनकर पेरेंट्स तो बहुत खुश होंगे।
जरूर खुश होंगे।